देखिए भाई, दो महीने का वक्त बचा हुआ है, मैं पहले ही बोल दिया था, कल केमिस्ट्री का दिया था, अब मैं Physics Chemistry बायोलॉजी हम नहीं जानते कि मैंने इसके पहले ये आपको दिया है या नहीं दिया है, ये टॉपिक मैंने आपको लिखवाया कि नहीं लिखवाया, लेकिन अब सीरियस हो जाइए। जी हाँ, अब सीरियस हो जाइए, हम दो महीने में पूरी तैयारी कर रहे हैं। कसम से सर मैं अपने दिल से बोल रहा हूँ, अगर ये दो महीने सीरियस नहीं हुए तो आप फेल होने के सिवा आपको कुछ मिलेगा नहीं सर, कुछ भी नहीं मिलेगा। क्योंकि Physics Chemistry एक ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जिसमें एकदम बुद्धि हरियरा जाती है, करे जाए एकदम बुद्धिवा हरियरा जाता है, नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है। तो हमें नहीं सुनना सर कि क्या होने वाला है क्या नहीं। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना भाई साहब, ये रामबाण इलाज है। कहते हैं नहीं ये रोगी मिले बुधवार शुक्रवार शाम को छह बजे के बाद, बस वही रोगी है। बस बोर्ड वाले जितने भी भैया हैं वो एकदम रामबाण इलाज है उनके लिए। हाँ बता दे रहे हैं पहले, बाद में मत बोलिएगा हमें कि गुरुजी नहीं बताए, है कि नहीं। और निकालो क्वेश्चन बैंक या अपना नोट्स निकालो, मैं हर वो एक चीज इसमें बता दूंगा जो आपको रिक्वायरमेंट है। मैं बोला था ना, आने दो पेपर यार, धुआंधार तरीके से तैयारी करवाएंगे, एक दो नहीं तीन तीन वीडियो की, और daily physics chemistry biology Hindi English की तैयारी करवाएंगे। परेशान मत होइए, थोड़ा और एक दिन रुक जाइए, थोड़ा और दस पंद्रह दिन रुक जाइए। लाइव के साथ साथ कंटेंट भी इतने प्रोवाइड कर देंगे ना, एकदम बुद्धि हरिहरा जाएगी। दिन भर पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, एकदम गुरुदेव सारे टॉपिक कवर करा देंगे, खोल खोल के रख देंगे, एक एक टॉपिक बचेगा नहीं कुछ भी। ये शिवम का प्रॉमिस है आपसे, ठीक है ना। तो सर हमारे पास दो महीने का वक्त बचा हुआ है, दो महीने भी मत लीजिए यार, मैं एकदम ऑनेस्टी के साथ बता रहा हूं। आप सोच रहे हैं सर जनवरी में आपको वक्त मिलेगा, मिलेगा वक्त, खिचड़ी आई जाए गुरुदेव मनाएंगे, महाकुंभ आ जाएगा, अगल बगल जो बच्चे प्रयागराज के बच्चे अगल बगल के महाकुंभ मनाए ही जनवरी भर है। जनवरी में प्री बोर्ड परीक्षाएं आपकी होंगी, जनवरी में ही प्रैक्टिकल परीक्षाएं होंगी। गुरुदेव हम प्रैक्टिकल परीक्षा भी लिख पाए, प्री बोर्ड भी परीक्षाएं जनवरी में भी होंगी। मतलब सोचिए यार कितनी चीजें आपकी उसी में होने वाली है जनवरी में। तो जनवरी को यार छोड़ दो, जनवरी जान से चली जाएगी, उसके चक्कर में ना पड़ो, है कि नहीं। बचता है हमारे पास नवंबर और दिसंबर। तो आज है छह नवंबर, क्या है छह नवंबर, काट के चलिए करे जा, तो केवल केवल आपके पास चौवन दिन का वक्त है। सर कितने दिन का वक्त है सर? चौवन दिन का वक्त है, चौवन दिन, ये आपके पास चौवन डेज बचे हुए हैं। अगर ये चौवन दिन आप अगर सही सही जगह लगा दिए तो समझ लीजिए कि ये जो Physics है ना, Physics है ना, किसी का बाप भाई साहब नहीं रोक सकता ये सत्तर नंबर लाने से, मैं लिख के दे रहा हूं। लेकिन आपको ये जो मैं बताने जा रहा हूं ये चीजें करनी है, मेहनत करनी है सर।
अगर अभी भी सोए रहे ना तो ज़िंदगी भर सोए रहेंगे, क्योंकि ज़िंदगी में केवल बारहवीं एक बार बोर्ड की परीक्षा देना है, टाइम दोबारा नहीं आता। आपको क्या लगता है कि आपको फिर से दोबारा टाइम मिलेगा ज़िंदगी में? कभी नहीं मिलेगा। या तो फेल हो जाइए, अब फेल हो जाएँगे तो पड़ोसी भी आपका मज़ाक उड़ाएगा, बहुत सही किल्ला उठाएगी जात रहे पढ़े, आज देखा फेल हो गए, मुँह नेनुआ जैसे बन के तर्रोई जैसा घूमेंगे लेके, रोने के सिवा कुछ मिलेगा नहीं। मैं फेस किया उस चीज को, मैं अपनी रियल स्टोरी बता रहा हूँ भाई साहब। मैं खूब पढ़ता था, Physics की कोचिंग करता था, केमिस्ट्री की कोचिंग करता था, खूब करता था, खूब पढ़ता था, लेकिन मैं हिंदी इंग्लिश कभी नहीं पढ़ा। अब मैथ पढ़ता था, हिंदी इंग्लिश कभी नहीं पढ़ा। और 2016-17 की बात है जब दो पेपर हुआ करते थे, फर्स्ट एंड सेकंड, आधे आधे नंबर के होते थे, 35, अगर 70 नंबर का पेपर है तो 35 35 नंबर का, हिंदी का 50-50 नंबर का होता था। ट्रस्ट मी, हिंदी के दिन बहुत रोए थे। पता है क्यों? पढ़े नहीं थे ना यार, पढ़ते ही नहीं थे। Physics केमिस्ट्री तो बहुत आती थी, लेकिन हिंदी नहीं पढ़ते थे। बाद में पता चला कि सर हिंदी का भी उतना ही नंबर मिलता है जितना Physics केमिस्ट्री में, जितना इंपॉर्टेंट Physics केमिस्ट्री का है उतना हिंदी इंग्लिश बायोलॉजी का भी है। बाद में पता चला, क्योंकि जब रिजल्ट आएगा तो ये कोई नहीं देगा कि Physics में कितना नंबर आया, केमिस्ट्री में कितना नंबर आया, मैथ में कितना नंबर आया। कहेंगे सर सब में आप कितना नंबर पाए हैं ओवरऑल। समझ आ रहा है सर? इसीलिए कह रहे हैं कि हर एक सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट हो। पेपर के दौरान अगर आप नहीं पढ़े ना दो महीने, हम इससे लिखित गारंटी ले लो, आप रोने के सिवा कुछ नहीं रहेगा आपके पास। अब बहुत रोओगे, बहुत रोओगे। और घर वाले क्या बोलेंगे पता है? बहुत कहत रहे पढ़ने के लिए, काहे नहीं पढ़। और जबकि आप उनके ही चक्कर में बर्बाद हो जाएँगे, काम के चक्कर में। घर वाले ये भी नहीं देखते ना यार, मैं देखता हूँ कभी कि काम करवा दे भाई, ये कर लो, वो कर लो, वो कर लो, पढ़ भी लो। एक बच्चा क्या क्या कर लेगा, घर का काम करे या फिर पढ़ाई करे। और सही काम करवाओ तो चलो, छोटे छोटे काम, ये सामान भाई ये भैंस आज भाग गई, पकड़ के लेके आओ, भाई आप पकड़ लो यार, हमें क्यों लगा रहे, मेरा बोर्ड परीक्षा है दो महीने, छोड़ छाड़ दो, त्याग दो सब कुछ। भंडारा उंडारा तो हमारी कसम खा के कह दो कि गुरुदेव छोड़ देंगे। इंस्टाग्राम और उनसे बात तो सब कुछ छोड़ के निकल जाओ भैया, त्याग दो, नहीं तो बर्बादी के सिवा कुछ भी नहीं मिलेगा। गया ना दीपावली, जाने दो। अब मेहनत करना है, जमकर मेहनत करना है। इतना मेहनत कीजिए ना कि एकदम बुद्धि हरियरा जाए अगल बगल वालों की कि यार पढ़ता कितना है ये, दम कितना है इसमें। तो ये जो पंचानवे परसेंट है मैं स्कोर करवा दूँगा। जनवरी छोड़ दो यार, फरवरी तो ऐसी चली जाएगी रिवीजन में, फिर पेपर में सत्तर केवल ये चौवन दिन बचे हुए, इसी में लाना है, इसी में लाना है। और एक चीज और, जितना ज्यादा आपका गोल होगा उतनी ज्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी।
आपको पता है सर, अगर आप पंचानवे परसेंट लाना चाहते हैं तो आपको डेली ज़्यादा ही मेहनत करना पड़ेगा। आपको केवल सत्तर परसेंट लाना है तो कम मेहनत करना पड़ेगा। आपको फेल होना है तो कुछ मत करो, बढ़िया मूवी देखो, दिन भर सो, कोई लेना देना नहीं है। तो अपने दिमाग को सेट कर लो कि हमें सर कितना गोल मारना है, और उसी प्रकार दिमाग को बताओ कि सर हमें इतने घंटे मेहनत करनी है। जो मैं बता रहा हूं यही पढ़िएगा टॉपिक, बाहर मत पढ़िएगा। बाकी मैं आपको पेपर, important questions और आपको हम टॉपिक एंड न्यूमेरिकल सब करवा देंगे। अब एक मैं आपको टिप्स लेकर आया हूं, इससे आपको पैंसठ से ज्यादा ही नंबर मिलेंगे। कितना सर? पैंसठ से ज्यादा ही नंबर। पेपर सत्तर नंबर का होता है, तीस नंबर आपके स्कूल से प्रैक्टिकल का मिलता है। एक बात ध्यान देना, हमारे पास कितने दिन बचे हुए हैं सर? अगर आज छह नवंबर है तो हमारे पास चौवन दिन बचे हुए हैं। कितने दिन बचे हुए हैं? चौवन दिन। चौवन दिन बचे हुए हैं, ठीक है सर, चौवन दिन बचे हुए हैं। अब हम डेली के अगर एक टॉपिक कवर करेंगे तीस दिन, डेली के अगर एक टॉपिक कवर करेंगे तीस दिन, तो सर हमारे कितने टॉपिक हुए? तीस टॉपिक हुए। डेली आपने एक टॉपिक कवर किया तीस दिन, तो तीस टॉपिक हुए। अगर आप अगर आप यही पचास दिन पचास दिन पढ़ लिए, एक टॉपिक पचास दिन, तो सर कितने हो जाएंगे आपके पास? पचास टॉपिक हो जाएंगे सर। कितने टॉपिक हो जाएंगे सर? पचास टॉपिक हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो मैं पचास टॉपिक देने वाला हूं एकदम रामबाण वाले हैं सर, इससे बाहर आने वाला भी नहीं है, केवल यही पढ़ना है। आपने इसके पहले हमारी वीडियो कौन सी देखी है, कौन सी नहीं, कौन सा मेरा अपलोड किया था, कौन सा नहीं किया था, हमसे उसे लेना देना नहीं है। अब मैं आपको क्या दे रहा हूं, अब आपको कैसे पढ़ना है, बात इस पर निर्भर करेगी। बात समझ आ रही ना? अब नवंबर से जो मैं तरीका बताऊंगा, जो मैं तौर बताऊंगा, बस उस पर काम करना है। जो मैं आपको पेपर दूंगा उसको पढ़ना है डेली डेली बेसिस पे। जो मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा हिंदी का उसको पढ़ना है। मैं हिंदी में तो अब सेपरेटेड भी पढ़ाना शुरू कर दिया हूँ, जैसे रस छंद अलंकार एक एक video में करके लाऊंगा, एक video में रस, एक video में छंद, एक video में अलंकार। इससे क्या रहेगा कि आपका एक चीज एक बार में क्लियर हो जाएगा। गद्यांश पद्यांश रचनाएं ये भी मैं आपको लेकर आऊंगा, परेशान मत होइएगा, बस मेहनत कीजिए सर हमारे साथ, ठीक है। तो ये आपको पचास दिन केवल करना है, कसम खा लेना है, सब पचास दिन हम करेंगे। हम कर रहे हैं एक दो दिन इधर भी चले जाएंगे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि चौवन दिन है, चौवन दिन बचे हुए हैं, तीन चार दिन इधर उधर भी चले जाएंगे तब भी हमें पचास दिन गुरुदेव कसम खा के निकालना है। अगर ये पचास दिन अपने आप को निकाल लिए तो मैं गारंटी दे रहा हूं आप अपने पड़ोसी के बच्चे से ज्यादा नंबर लेकर आएंगे, ठीक है ना। अच्छा अच्छा, ये पचास टॉपिक में सर है क्या, ऐसा मैं आपको क्या क्या दे दूंगा?
जिसके वजह से सर ये पचास टॉपिक आप पढ़ेंगे पढ़ेंगे। तो ये जो पचास टॉपिक है, इसमें सबसे पहले आपका थ्योरी कवर हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर? इसमें आपका पूरा का पूरा थ्योरी कवर हो जाएगा। ठीक है, जितने भी थ्योरी होते हैं वो कवर हो जाएँगे। थ्योरी के साथ साथ जितने भी सर डेरिवेशन होते हैं वो भी इसमें कवर हो जाएँगे। थ्योरी के साथ साथ जितने भी आपके डेरिवेशन होते हैं वो भी कवर हो जाएँगे। डेरिवेशन कवर को जैसे कवर होगा वैसे आपके फॉर्मूले भी कवर हो जाएँगे। इसमें फॉर्मूला भी कवर हो जाएगा। और जब फॉर्मूला कवर हो गया ये पचास टॉपिक में, तो न्यूमेरिकल तो ऑटोमेटिक लगा लेंगे ना, क्योंकि न्यूमेरिकल जो होती हैं, जो सवाल होती हैं, ये किस पर आधारित होती हैं? ये भैया सूत्रों पर आधारित होती हैं। किस पर होती हैं? सूत्रों पर आधारित होती हैं। तो ज़ाहिर सी बात है आपको यहाँ पे बताए गए पचास टॉपिक को, कितने सर? ये पचास टॉपिक को ज़रूर से ज़रूर पढ़ना है। अगर ये पचास टॉपिक आज पढ़ लेते हैं तो कल के भविष्य में आप तोप चलाएँगे, मैं लिख कर दे रहा हूँ सर। अगर ये पचास टॉपिक क्लियर करते हैं तो कल के भविष्य में आप क्या चलाएँगे? तोप चलाएँगे। कसम खा लीजिए कि डेली एक टॉपिक पढ़ेंगे सर। कितने दिन तक? तीस दिन तक। तो कितने टॉपिक? तीस टॉपिक हो जाएँगे। कितने टॉपिक हो जाएँगे? तीस टॉपिक हो जाएँगे, ठीक है ना? जिसमें आपका थ्योरी, फॉर्मूला, डेरिवेशन ये सारे सारे कवर हैं। अगर ये कवर हो गए तो हमारे न्यूमेरिकल सर आसानी से कवर हो जाएँगे। इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई दो बात नहीं है। बात समझ आ रही है ना सर? बिल्कुल सर समझ आ रही है। ये केवल आपको पचास दिन ये तरीका अपनाना है, उससे ज्यादा नहीं। उसके बाद देखिएगा सर, हर एक नंबर आपको अच्छे वाला मिलने वाला है। ठीक है सर। अब सर हम आपको एक टिप्स देने वाले हैं, ज्ञान देने वाले हैं। आजकल आप यूट्यूब पे देखेंगे तो बहुत सारी चीजें मिल जाती हैं, लेकिन सर हमें ढूंढना रहता है कि क्या सही है क्या गलत है, है कि नहीं? आपके पाँच दोस्त हैं, पाँचों में से पाँचों बराबर नहीं है। कोई आपको सही सलाह देगा तो कोई गलत सलाह देगा। अरे धुआँ उड़ाना बहुत अच्छी बात है, आओ हम भी उड़ा लेते हैं धुआँ। एक एक स्टोरी है, पढ़ने के साथ साथ थोड़ा मजा भी लीजिए। मैं भैया इंजीनियरिंग कर रहा था, एक कॉलेज था, ठीक है ना? अब कॉलेज था तो वहाँ पे बरसात का मौसम था, सब बच्चे बैठे थे फील्ड में। भैया कॉलेज वॉलेज में जानते हैं कि जहाँ पे तगड़ा पैसा देना पड़ता है तो वहाँ पे व्यवस्था भी तगड़ी होती है। तो वहाँ पे ग्राउंड बना हुआ था, फूल वूल लगे हुए थे तगड़े, एकदम बरसात के मौसम में खिले हुए थे। और हर जगह कैमरा लगा रहता है और वहाँ का जो देखभाल कैमरे से देखते रहते हैं, वो देखते हैं वहाँ के प्रबंधक जी, ठीक है ना, जो मैनेजमेंट को चलाते हैं, वो वही सब देखते हैं कि भैया इंजीनियरिंग के छात्र हैं, कब क्या उखाड़ के बेच लिए किसी को पता नहीं चलेगा, है कि नहीं? तो बरसात का मौसम था तो वो देखे तो एक झाड़ी थी, झाड़ी मतलब अब आपके पड़ोस की गाँव वाली नहीं है, जंगल वाली झाड़ी, वो वाली नहीं, बल्कि जो एकदम प्रोफेशनल वाली रहती है। अब उसमें से भाई सब धुआँ निकल रहा था। वो भैया सोच में पड़ गए कि भाई बरसात का मौसम है, यहाँ से धुआँ कैसे उड़ रहा है। जब वहाँ पे गए तो चार बच्चे वहाँ पे समझ रहे फूंक रहे थे एकदम प्रसाद, हाँ फूंक रहे थे भैया।
तो वही वाली हाल हो गई कि उसमें से एक बच्चा नहीं पीता है, बाकी चार बच्चे पीते हैं, तो पकड़ा तो वो भी जाएगा ना, पांचवा भी। तो उसी प्रकार अगर आपके दोस्त सही हैं तो भाई साहब आपको राइट वे में लेके जाएंगे, अगर दोस्त ही खराब है तो फिर बर्बादी किसी को कुछ नहीं मिलेगा। उसी प्रकार कंटेंट बहुत है, अब आपको चॉइस करना है कौन राइट है कौन गलत है, ठीक है ना सर। चलिए, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट टिप्स मैं देने वाला हूँ। मैं जो ये टॉपिक बताऊंगा, जो मैं आपको ये पचास टॉपिक लिखवा रहा हूं, आप इसे याद करो, लेकिन ऐसा मत करिएगा कि हम बीच से सब तैयार करेंगे लास्ट वाला छोड़ देंगे। नहीं, हमें पता है कि ये पचास दिन करना अपने में बहुत बड़ा टास्क है। जितना कह, कहने में आसान है उतना करने में आसान नहीं है। करने में बुद्धि हरियर आ जाती है पचास दिन ये करने के लिए। आप सोचेंगे अरे पचास दिन कहाँ, हम एक दिन में ही चार पांच टॉपिक पढ़ डालेंगे, उसके बाद आराम से सोएंगे, गुरुदेव मौसम बहुत अच्छा है, ठीक है नहीं। तो ये जो पचास टॉपिक है आपको चैप्टर वाइज ही पढ़ना है, चैप्टर वाइज ही पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि आप पचासवां टॉपिक उठा लीजिए पहला वाला टॉपिक छोड़, नहीं, एक से पचास की तरफ चलना है। किधर सर? एक से पचास टॉपिक की तरफ आपको चलना है, एक से पचास टॉपिक की तरफ आपको चलना है। ये नहीं कि बीच वाला उठा के पढ़ लिए, ये वाला छोड़ दिए, ऐसा आपको बिल्कुल भी कतई नहीं करना है। उसके बाद ठीक है, ये मेरे पचास टॉपिक तैयार हो गए, आपके पचास टॉपिक तैयार हो गए। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर इससे भी कुछ ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते हैं, तो आप उसको पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले आपके पचास महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ना है, उसके बाद अगर आपको टाइम मिल रहा है तो उसमें कूदिएगा, नहीं तो फिर धोखा खा जाएंगे सर, ठीक है ना। और रही बात टाइम टेबल की, तो अगर आप चाहते हैं सर हम पास हो जाए, कल्याण हमारा हो जाए, तो कम से कम आप जो टाइम देंगे, कम से कम जो आप टाइम देंगे वो एक घंटे का टाइम फिजिक्स को जरूर दें। कम से कम एक घंटे समय तो जरूर निकालें, क्योंकि डेरिवेशन भी है इसमें, न्यूमेरिकल भी है, थ्योरी भी है, फॉर्मूला भी है, कई सारी चीजों का इसमें इसमें मिक्सर है। देन आपको एक घंटे कम से कम टाइम तो निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। और उसके बाद चैप्टर वाइज थ्योरी और साथ ही साथ आप न्यूमेरिकल लगा लेना। क्या लगा लेना सर? न्यूमेरिकल लगा लेना, बस दैट्स इट, और आपको कुछ नहीं करना, ठीक है ना। अब सर वो पचास टॉपिक कौन कौन से हैं, राम बाण लाश को निकाल लो, पढ़ लो, मैं बोल रहा हूं ना। अच्छा एक चीज और है, मेरे video mein ये भी नहीं पाएंगे, हर एक लोग आज ये बताएंगे टॉपिक, कल वो बता देंगे, बच्चा कंफ्यूज, सर वो सत्तर बताए थे फिर पचहत्तर बता रहे हैं, कल को नब्बे बता दे रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना है। अगर मैं आपको पचास बताऊंगा तो पचास ही रहेगा, मैक्सिमम उड़ के जाएगा तो साठ टॉपिक तक जा सकता है, एक दो एक्स्ट्रा पांच दस जोड़ सकते हैं, मैं तो उससे ऊपर नहीं बताने वाला हूं। और जो इस video mein था वही अगले video mein रहेगा, वही पिछले video mein भी था।
और मैं आपसे बोल रहा हूँ जो पिछला बताया उसका छोड़ दीजिए, क्योंकि बच्चे नए जुड़े हुए हैं, अब एक नया मोटिवेशन है, दो महीने वक्त बचा हुआ है। देन हम जो अब बता रहे हैं उसको थोड़ा सीरियस लो और उस पर काम करो। तो सबसे पहला टॉपिक आपको क्या तैयार करना है, थोड़ा गौर करिएगा। एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म का आघूर्ण, ये टॉपिक आपको तैयार करना है। सर दूसरा टॉपिक गाउस का नियम आपको पढ़ना है। तीसरा टॉपिक वैद्युत द्विध्रुव की अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ना है। सर चौथा टॉपिक निरक्षीय या अनुप्रस्थ स्थिति पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ना है। पांचवा टॉपिक अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक प्लेट के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का रेजा पढ़ना है। और छठवां टॉपिक समविभव पृष्ठ को पढ़ना है। उसके बाद सातवां टॉपिक कौन सा पढ़ेंगे, अच्छी या अनुदैर्ध्य स्थिति में वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत द्विध्रुव के कारण वैद्युत क्षेत्र संधारित के बारे में पढ़ना है। संधारित के प्रकार क्या क्या होते हैं ये भी पढ़ लेना। निरक्षीय या अनुप्रस्थ स्थिति पर वैद्युत विभव पढ़ लेना। आवेशी संधारित की ऊर्जा पढ़ लेना। समांतर प्लेट संधारित की धारिता पढ़ लेना। और किरचॉफ के जितने भी नियम हैं वो तैयार कर लेना। उसके बाद मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन में पढ़ लीजिएगा, धारा घनत्व तथा अनुगमन वेग में संबंध पढ़ लीजिएगा, किरचॉफ के सभी नियम तैयार कर लेना, ठीक है ना। अनुगमन वेग सिद्धांत द्वारा ओम के नियम का निगमन पढ़ लीजिएगा, वायु तथा सेवर्ट का नियम पढ़ लीजिएगा, वृत्ताकार धारावाही लूप या कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र। अच्छा इसमें एक बात ध्यान देना, ओम का नियम भी तैयार कर लेना, अगर इसमें नहीं लिखा हो तो लिख लो, ओम का नियम भी इसमें तैयार कर लेना, तब ये समझ में आएगा कि ओम का नियम है क्या। एम्पियर का परिपथी नियम पढ़ लेना, एम्पियर का कौन सा पढ़ लेंगे, परिपथी नियम, ये टॉपिक तैयार कर लेंगे। फिर बीसवां टॉपिक चल कुंडलन धारा मापी पढ़ लीजिएगा। इक्कीसवां टॉपिक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में स्थित आयताकार धारावाही लूप पर क्रियारत बल आघूर्ण पढ़िएगा। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण पढ़िएगा, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के फैराडे के नियम पढ़िएगा, स्वप्रेरण तथा अन्योन्य प्रेरण में अंतर आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद क्या पढ़ेंगे, श्रेणी अनुनादी परिपथ पढ़िएगा, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आप रटिएगा, वैद्युत चुंबकीय तरंग रटिएगा, मैक्सवेल का वैद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत पढ़िएगा, एम्पियर का नियम पढ़िएगा, प्रिज्म के अपवर्तनांक के लिए सूत्र पढ़िएगा, गोली उत्तल तथा अथवा अवतल पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र रट लीजिएगा, संपर्क में रखे लेंसों का संयुक्त फोकस दूरी पढ़ लीजिएगा, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी पढ़िएगा, खगोलीय दूरदर्शी पढ़िएगा, हाइगेंस का तर्क सिद्धांत रट लीजिएगा, प्रकाश के व्यक्तिकरण के लिए आवश्यक शर्तें क्या क्या है ये सब भी आप रटिएगा। उसके बाद यंग के द्विझिर्री प्रयोग से प्राप्त दीप्त तथा अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई के लिए व्यंजक पढ़ लीजिएगा। एक पतली झिर्री द्वारा एक वर्णी प्रकाश की विवर्तन प्रतिरूप प्राप्त करने का आरेख बनाइए तथा केंद्रीय उच्चिष्ट की कोणीय चौड़ाई का सूत्र ज्ञात करिए, इसको तैयार करिएगा। फिर देहली आवृत्ति तथा कार्यफलन, प्रकाश विद्युत कार्यफलन और आइंस्टीन द्वारा प्रकाश विद्युत प्रवाह की व्याख्या, ये भी रट लीजिएगा। फिर द्रव्य तरंगे क्या है और डी ब्रागली समीकरण, ये भी आप तैयार कर लीजिएगा।
उसके बाद सर तिरालीस नंबर वाला टॉपिक रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल पढ़ लीजिएगा। परमाणु मॉडल का बोहर मॉडल या बोर का परमाणु मॉडल, समस्थानिक समभारिक, समस्थानिक और समभारिक, समभारिक ये भी रट लीजिएगा। सौर ऊर्जा का स्रोत, द्रव्यमान क्षति, नाभिकीय विखंडन और पीएन संधि डायोड का उपयोग करके अर्ध तरंग दृष्टिकारी का परिपथ का चित्र बनाइए। उसके बाद लास्ट वाला टॉपिक है परिपथ चित्र की सहायता से पीएन संधि डायोड की पूर्ण तरंग दृष्टिकरण प्रक्रिया को समझाइए। तो ये जो टॉपिक है सर रटे होने चाहिए, पचास टॉपिक आपके जुबान पर होने चाहिए। स्क्रीनशॉट करना है तो कर लीजिएगा, ठीक है ना, नहीं तो इसका मैं पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल SKMstudy डाल दूंगा और SKMstudy टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ये आपको पूरे पूरे टॉपिक रटे होने चाहिए, तैयार होने चाहिए। हमें कुछ भी सर नहीं सुनना है, हमें कुछ भी नहीं सुनना है। उसके बाद सर हमारे पास ये जो दो महीने का वक्त बचा हुआ है, आखिरकार इसमें हम कैसे त-, सब तैयारी करेंगे? तो बचे हुए समय में आप सर अपने Board Exam में किस प्रकार से तैयारी करेंगे? सबसे पहले आपका जो सर फोकस होना चाहिए वो हंड्रेड परसेंट स्टडी पर होना चाहिए। इंस्टाग्राम, फेसबुक, दोस्ती, पड़ोसी की शादी, पड़ोसी किसके साथ भागा है किसके साथ नहीं भागा है, ये सारे मामला में, ठीक है ना, लड़ाई झगड़े सभी को छोड़ दो यार। एक बार करियर बन गया ना तो जिंदगी भर एकदम ये सब करने के लिए हमें हमारे, हमारे पास टाइम रहेगा मामला लेने के लिए। अगर एक बार करियर नहीं बना तो रोने के सिवा कुछ नहीं मिलेगा और समाज में भी गाली के आप शिकार होंगे, कहेंगे बहुत पढ़ने में अपने आप को तुर्रमखा लगाते थे और आज ये कुछ उखाड़ भी नहीं पाए। तो देन आपको ये सब छोड़कर हंड्रेड परसेंट स्टडी पर ही फोकस करना है। जितना हो सकता है, जितना सर हमारे अंदर पोटेंशियल है वो पढ़ने पर लगा देना है। आपको सर पता है सभी के पिताजी सर सरकारी नौकरी में नहीं है, सभी के पिताजी सर बिजनेसमैन नहीं है। आधी से ज्यादा आबादी जो है अपने भारत की, वो लगभग की सत्तर पचहत्तर परसेंट आबादी जो है वो ग्रामीण में निवास करती है। और ग्रामीण के जो सर होते हैं वो किसानी से या फिर डेली जाकर दिहाड़ी मजदूरी से कमाते हैं। सोचिए दिन भर वो जाते हैं सर, आपके घर के कोई भी सदस्य जाता होगा दिहाड़ी मजदूरी पर तो सुबह आठ बजे निकलते हैं, शाम को सात बजे आते हैं और वो पाते कितना है, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, ठीक है। और उसमें भी उनको कितना काम करना पड़ता है, बैठने नहीं देते, काम करवाते रहते हैं। तो सर उनको देखिए ना सर, जब आपके माँ बाप सर इतना मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो आपको कितना मेहनत करना पड़ेगा, कितना मेहनत करना पड़ेगा, वो मोटिवेशन करेगा आपके अंदर होनी चाहिए। हमें कुछ ना कुछ अपने जीवन में करना ही चाहिए यार। अपने लिए नहीं करेंगे, अपने माँ बाप के लिए करेंगे। आपका दोस्त अगर आप आज आपको दस रुपए दिया ना, तो कल आपसे मांगेगा कि मेरा यार दस रुपए लाओ यार, मुझे काम है। आपके माँ बाप आप पर हजारों रुपए उड़ा देते हैं, लेकिन उन्होंने कभी मांगा कि नहीं हमारा पैसा आपको दिए थे लेकर आओ मुझे दो? नहीं। पता है क्यों? क्योंकि सर वो चाहते हैं कि आप पे सर अगर आप पैसा खर्च करेंगे ना तो कल हमारा बेटा हमारी तरह मजदूरी तो नहीं करेगा, कम से कम यार जॉब ले लेगा, कमाएगा। मेरी बातों को ध्यान दीजिए और मेहनत करना शुरू कर दीजिए सर।
आपको सभी विषय पढ़ना है, ऐसा नहीं है सर कि आप Physics पढ़ेंगे, केमिस्ट्री पढ़ेंगे, हाँ मैथ पढ़ेंगे, इंग्लिश पढ़ेंगे, हिंदी तो पढ़ना ही नहीं है, बायोलॉजी को पढ़ना नहीं है। नहीं सर, जब आपका रिजल्ट आएगा तो ये नहीं देखेगा आपने Physics में कितना नंबर पाया, आपने केमिस्ट्री में कितना नंबर पाया, आपने मैथ में कितना नंबर पाया, वो देखेंगे आपका ओवरऑल नंबर कितना आया है। हम जब कोचिंग करते हैं तो ऐसा लगता है अरे नहीं नहीं सब केमिस्ट्री को ज्यादा ये देंगे, Physics को ज्यादा देंगे। नहीं सर, एक बात ध्यान देना, हर एक सब्जेक्ट, हर एक विषय आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मुझे पता है कि कुछ सब्जेक्ट आप अपने से पढ़ सकते हैं, कुछ सब्जेक्ट आपको कोचिंग लगाना है, बाकी जो आप लग रहा है जिसकी कोचिंग नहीं करते हमारे ऊपर निर्भर हो जाइए, हम सारे सब्जेक्ट को बहुत अच्छे तरीके से कर, कवर करवाएंगे, आप चिंता मत करिएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपने क्वेश्चन बैंक खरीद लिया, खरीद ही लिया है। आपको जितने भी ये पचास टॉपिक पढ़ने के बाद जो भी आपको इंपॉर्टेंट दिख रहा है, छोटे छोटे क्वेश्चन जो होते हैं, हाँ अति लघुत्तरी वाले एक एक नंबर वाले लग रहे सर इंपॉर्टेंट है, तो उसको सर तैयार कर लेना। जितने भी important क्वेश्चन है सर सारा का सारा आप पढ़ लीजिए। जब ये सारा काम हो जाए तो आपको क्या करना है, मॉडल पेपर बोर्ड के द्वारा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ये कम से कम तीन साल का तो आपको जरूर तैयार करना है। अच्छा ये आपको तैयार भी नहीं करना है यार, इसके चक्कर में ना पड़ो तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि सीएम बैठा है ना, सीएम बैठा है। मैं ये चैलेंज लेता हूँ पूरे यूट्यूब पे कि भाई साहब Board Exam में जितने भी क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे पंचानवे फीसदी क्वेश्चन मैं अपने बोर्ड के पेपर से फंसा दूंगा जो मैं दे रहा हूं। लेकिन एक पेपर नहीं सर, जितने मैं सेट आपको दूंगा इक्कीस बीस सेट सब आपको पढ़ना है। उसके बाद मैं पंचानवे फीसदी क्वेश्चन सर मैं फंसा के तब छोड़ूंगा, ये मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं, देख लीजिएगा सर, ठीक है ना। तो ये सर रहा आपका Physics के पचास टॉपिक रामबाण एकदम मिला सर, ये पढ़ लेंगे तो समझ लिए कल्याण हो जाएगा। और जो इसमें मैं ज्ञान दिया हूं वो भी अपने आप में एक स्पेशल वाले ज्ञान है, तो ये ज्ञान जरूर लेकर जाइएगा सर। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।